इस वीडियो में बात करेंगे कोटक सिक्योरिटी डीमैट अकाउंट अगर आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको कौन कौन से चार्जेस लगने वाले हैं, जैसे कि आपका एमसी चार्जेस, आपका अकाउंट ओपनिंग चार्जेस, आपके ब्रोकरेज चार्जेस, यहाँ पर इसके अदर चार्जेस क्या होंगे। तो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जहाँ पर इन्होंने अपने प्राइसिंग के बारे में बताया हुआ है। सबसे पहले आप देखेंगे तो इन्होंने मेंशन किया है अपनी साइट पर जीरो ब्रोकरेज चार्जेस लगेगा आपको ऑल इंटरडे ट्रेड्स पर, और आईपीओज और म्यूचुअल फंड के अंदर भी आपको जीरो ब्रोकरेज चार्जेस देखने को मिलेगा। सबसे पहला नंबर पर जो इनका प्लान है वो है Trade Free Youth Plan। इस प्लान को चॉइस करने के लिए आपकी जो एज है वो तीस से कम होनी चाहिए, यानी कि अठारह से तीस के बीच में आपकी उम्र होगी तो ही आप इस प्लान के लिए एलिजिबल होते हैं। इस प्लान को लेने के लिए आपके पास निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी पे करने होते हैं, जो कि आपका वन ईयर के लिए होता है। इस प्लान में आप देखेंगे कि आपको इक्विटी डिलीवरी के अंदर आपको जीरो ब्रोकरेज चार्जेस लगेगा और ऑल इंटरडे ट्रेडिंग आप करेंगे तो आपको यहाँ पर ब्रोकरेज चार्जेस है जीरो लगेगा। इसके बाद आपका आईपीओ है ये भी आपका फ्री होगा, यहाँ पर भी आपको ब्रोकरेज चार्जेस नहीं देना होता है। सेकंड नंबर पर जो इनका प्लान है, इस प्लान का नाम है ट्रेड फ्री प्लान। इस प्लान को चॉइस करने के लिए आपकी उम्र है जो तीस साल से ऊपर होनी चाहिए। इस प्लान के लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं पे करना होता है। इस प्लान के अंदर आपको ऑल इंटरडे ट्रेडिंग करने पर कोई भी चार्जेस नहीं देना होता है। जीरो ब्रोकरेज चार्जेस आपका यहाँ पर लगेगा। जीरो ब्रोकरेज चार्जेस लगेगा आपका आईपीओज पर। इसके बाद ट्वेंटी रुपये फ्लैट चार्जेस आपका लगेगा पर ऑर्डर के हिसाब से, फीचर एंड ऑप्शन पर, कैरी फॉरवर्ड पर। यहाँ पर आप जितने भी all feature and option use करेंगे तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से हाई वैल्यू चार्जेस देखने को मिलेगा। बात करते हैं Trade Free Youth Plan के अंदर आपको कौन कौन से चार्जेस और देखने को मिलेंगी, तो हम इसकी और डिटेल के बारे में बात करते हैं। जैसे कि सबसे पहले हमने बता दिया है, इस प्लान को चॉइस करने के लिए आपको निन्यानवे रुपये पे करने पड़ेंगे। अकाउंट ओपनिंग फ़ीस की बात की जाए तो आपको यहाँ पर जीरो अकाउंट ओपनिंग फ़ीस लगेगी। अगर आप यहाँ पर पहले से इनके एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं, यानी कि आपने कोटक सिक्योरिटीज पर अपना पहले अकाउंट ओपन किया हुआ है, तो आपको निन्यानवे दो चार सौ निन्यानवे रुपये पहले से पे करने पड़ेंगे। इसके बाद ही आप यहाँ पर स्विच कर सकते हैं कोटक नियो के अंदर। इसके बाद इनकी सब्सक्रिप्शन फ़ीस की बात की जाए तो मैंने आपको बताया है, जैसे कि एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं तो आपको यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये पे करने पड़ेंगी। और सब्सक्रिप्शन फ़ीस है आपका जो फर्स्ट ईयर है, जो पहले यानी कि एक साल आपका निन्यानवे रुपये चार्जेस लगेगा फर्स्ट ईयर के लिए। सेकेंड ईयर से आपको यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये देने होते हैं। इसके बाद बात की जाए ब्रोकरेज चार्जेस की, तो आपका ब्रोकरेज चार्जेस में इंटरडे और स्टॉक है जो डिलीवरी के अंदर आपको, इसके बाद carrier forward feature and option है जो आपका जीरो चार्जेस लगेगा। अगर आप इन प्लान की पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप इसे देख सकते हैं, जहां पर मैंने इनके बारे में पूरी डिस्कस की हुई है कि आपको कौन सा प्लान अच्छा हो सकता है। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और comment बॉक्स में भी दे रखा है, जाकर आप उसे एक बार ज़रूर चेकआउट करें। Thank you for watching this video.